चलिए अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। अगला प्रश्न से आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है। यहां दे रखा किसी भी सांकेतिक भाषा में सुरेश को S U R E S Suresh को double T S D T G लिखा जाता है। तो आपसे पूछा जा रहा भैया राकेश को क्या लिखा जाएगा। देखिए सबसे पहले आप प्रश्न को ध्यान से पढ़ लीजिएगा। किसी भी सांकेतिक भाषा में सुरेश को S U R S Suresh को लिखा जाता है, double T S D T G लिखा जाता है। तो आपसे पूछा जा रहा है राकेश को क्या लिखा जाएगा। भैया अब आपको इस प्रश्न का जवाब करना है। सबसे पहले वही तरीका, आप एबीसीडी लिख लीजिएगा, बिल्कुल ऐसे लेकर आप एम तक लिखिएगा, उसके नीचे आप ये देखिए मैंने आपके सामने एबीसीडी लिख दी है, ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, पहले आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। किसी भी सांकेतिक भाषा में सुरेश को, तो यहां मैंने लिखा Suresh, S U R E S H Suresh. Suresh को क्या लिख रहा है, डबल टी, उसके बाद लिख रहा है एस, उसके बाद लिख रहा है डी, टी और जी लिख रहा है। क्लियर हो गया। आपसे पूछ रहा है राकेश को क्या लिखा जाएगा। सबसे पहले आपको ये कर, ज्ञात करना होगा कि जो सुरेश का कोडिंग दे रखा है पहले उसे फाइंड करना होगा, उसका नियम क्या लागू हुआ। हमने देखा कि एस से आप टी पर जा रहे हैं, तो भाई देखिए एस से अगर आप टी पे जा रहे हैं तो प्लस वन चल रहे हैं या माइनस वन चल रहे हैं। पहले ये देखिए हमने देखा कि एस से अगर हम टी पर जाते हैं तो हमें प्लस वन चलना पड़ेगा। उसके बाद यू से टी आ रहा है, तो अब यू से टी आ रहा है तो प्लस वन या माइनस वन, माइनस वन, तो यहां लिखा माइनस का वन, यानी पहले हम प्लस वन चले उसके बाद हम माइनस वन चले। चलिए आर से आप एस पे जा रहे हैं, आर से आप एस पे जा रहे हैं, देखिए आर ये नजर आ रहा है, एस आगे नजर आ रहा है, तो आप प्लस वन चल रहे हैं। उसके बाद ई से डी जा रहे हैं, तो ई से डी माइनस वन, एस से टी प्लस वन और एच से जी जा रहे हैं तो माइनस वन। तो कहीं ना कहीं इस प्रश्न का जो पैटर्न आपके सामने है, इस क्वेश्चन का जो पैटर्न आपके सामने है वो है plus one minus one plus one minus one plus one minus one. <laughs> तो हम यहां पर इसी पैटर्न को मद्देनजर रखते हुए हम यहां से राकेश का कोड फाइंड करेंगे कि राकेश को क्या लिखा जाएगा। तो चलिए हम फाइंड करते हैं राकेश को, R A K E S H, ये लिखा मैंने राकेश। चलिए आर से आप प्लस वन चले, आर से आप प्लस वन चलिएगा, आर से प्लस वन पे आपको कौन नजर आएगा, एस नजर आएगा। आर से प्लस वन पे कौन नजर आ रहा है, एस नजर आ रहा है। अब ए से आप माइनस वन चलेंगे तो भाई ए से माइनस वन चलने पर आपको पीछे जाना पड़ेगा, तो पीछे कौन नजर आ रहा है, जेड, तो यहां आप जेड लिखेंगे, क्या लिखेंगे, जेड। उसके बाद के से आप प्लस वन चलेंगे तो के से प्लस वन पे कौन आता है, एल आता है, एल। ई से आप माइनस वन चलेंगे तो ई से माइनस वन पे कौन आता है, डी, डी।
एस से आप प्लस वन पे चलेंगे, कौन आता है? टी, तो यहां हम लिखेंगे टी। और एच से अगर आप माइनस वन चलेंगे, एच से अगर आप माइनस वन चलेंगे तो कौन नजर आएगा? जी। तो इसका कोड क्या होगा? S Z L D T G, S Z L D T G. आप में से कितने स्टूडेंट हैं जो इस प्रश्न का सही जवाब ए ऑप्शन चयन किया है? बताइए फटाफट से, फटाफट से बताइए कितने स्टूडेंट हैं जिस प्रश्न का जवाब ए ऑप्शन चयन कर चुके हैं। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। और किसके आ गया है? जल्दी से कोशिश कीजिएगा। हाँ बिल्कुल आप रेगुलर बने रहिएगा। आपको अगर इसका पीडीएफ फाइल चाहिए भैया, अगर इसके एक्स्ट्रा क्वेश्चंस अगर आपको करने हैं, एक्स्ट्रा क्वेश्चंस करने हैं तो आपको पीडीएफ फाइल आपके व्हाट्सअप नंबर पे मिलेगा, बिल्कुल आप नंबर के जरिए संपर्क कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहां पर मेरा नंबर लिखा हुआ है, बिल्कुल आप संपर्क कर सकते हैं। फटाफट से कॉपी कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूं।